पाथर डीथाने चेतर अंतर के चासनाल स्रमी कल्यान में बच्चों की मामली वाद को लेकर दो पड़ोसी आपस में भिड़ गए जिसमें आधा दर्जन लोग घायल हो गए अस्तानिय लोगों ने सभी घायलों को चासनाल सीअची में भरती कराया जहां प्रात्मी किलाज के बाद सभी को छोड़ दिया गया वोई घटना के सूचना पुलीस को दे दी गई पुलीस मामले की चानबीन में जुट गई है घटना के संवध में बताया जाता है कि सुक्रवार को साम को बासुकुमार के पुत्र मोहित कुमार एवं भाज़ा साहिल घर के बाहर सड़क किनारे खड़े थी तब ए मोटर साइकल से सूरज सता कनहिया पासवान और सन्य आया और बेवजा गालियां देने लगे विवाद बरता देख आज़़ उसके लोगों ने पहुँचकर मामला सांथ कराया वही सूचना पाकर पाथर डी पुलीस पहुँची और दोनों पक्छो को समझा कर मामला सांथ करवाया वही घंटों बाध ही प्रमीला देवी कनहिया पासवान सूरज प्रमीला की बहुँ पुत्री वा अन्य लगभग छे से साथ युवकों ने अचानक लोहे के रोड लाठी डंडे लेकर आये और हमला कर दिया और सभी को लहुलुआन कर दिया बीच-बचाओ करने गए बासुदेव के बहनोई हरी प्रसाद भी घाल हो गये बासुदेव की पतनी चंदा देवी वा मोहित कुमार के सिर हरी प्रसाद के कान वा सिर साहिल सोनु गुनगुनादी भी घाल हुए है समचार लिखे जाने तक थाने में सिकायत दर्ज की गई है वहीं पुलीस मामले के चानवीन में जुट गई है किस मामले को लेकर जगड़ा हुआ था मामुली से बच्चलों के विवाग था तो बच्चलों गाली दे रहा था उसी करब में पहुंचे वहाँ दारू पिये वहाँ तो यह लोग मार्पिट की कौन-कौन लोग घाईल हुए आपके तरफ से पत्नी है क्या ना मत का चंदा दे बेटा मोंच कुमार है निखिल है और हमरे बेटी है चोटी गुन-गुन भगनी एक खम्री है उस्तब को मार्पिया है कि अच्छा मामला आप सुदा पातर दिशाना किसे इतना दिया आपने आपने आए लोग ठाना के लोग ठाना आये थे और देख करके चले गए अच्छ अच्छा अब लोग ठाने जाने अच्छा क्या नम हो आपका बासुदेपर साथ